हेलो एवरीवन, नमस्कार, कैसे हैं आप? जिन पेशेंट को लगता है कि मेरे LossOfTaste है या LossOfSmell है, ऐसे मरीजों के लिए ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा रामबाण का काम करने वाला है। जिन भी पेशेंट को लगता है कि मेरी टेस्ट नहीं आ रही है, मेरा जो स्मेल है वो नहीं आ रही है, तो ऐसी सिचुएशन में आप इस वीडियो को पूरा देखिएगा। आपकी इलाज जो है इस वीडियो में हम बताने वाले हैं। देखिए होता क्यों है ये और क्या होता है अगर किसी को स्मेल चला जाए या टेस्ट चला जाए तो क्या ये डेंजरस है, और अगर किसी पेशेंट को स्मेल टेस्ट चला गया है तो कितने दिनों बाद ये आ जाएगा, तो इसके भी डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले समझ लीजिएगा कि स्मेल और टेस्ट जो होता है वो क्यों जाता है। हमारी बॉडी के अंदर वायर फैले हुए हैं, वायर मतलब कि तार फैले हुए हैं, और ये वायर्स मतलब लाइट वाले वायर्स नहीं है, मैं इनका सीधा एक एग्जांपल दे रहा हूँ आपको। हमारी बॉडी के अंदर होते हैं न्यूरॉन्स, और ये न्यूरॉन्स क्या करते हैं, एक दूसरे से टच होते हैं। जो जैसे हम टच किया तो ये इस इंफॉर्मेशन को ब्रेन तक ले जाएगा कि किसी ने हमें टच किया या कोई चींटी है, कुछ भी एक्स वाई जेड। तो इस इंफॉर्मेशन को ब्रेन तक ले जाने के लिए एक वायर बिछा हुआ है, और वहाँ से लाने के लिए भी दूसरा वायर बिछा हुआ है, जिसे हम कहते हैं सिंपैथेटिक सिस्टम और पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम। ये दो सिस्टम ऐसे होते हैं कि अचानक से अगर हमें कोई टच कर दे या कोई डरा दे तो ये दोनों एकदम से वर्क करते हैं, और अचानक से हमें इतनी एनर्जी हो जाती है, इतनी एनर्जी आ जाती है कि हम एकदम से भाग जाते हैं। जैसे अगर मान के चले हमारे सामने एक शेर आ जाए अचानक से, तो हम इतनी स्पीड में वहाँ से भाग जाएंगे कि हमें पता भी नहीं लगेगा कि हमारे अंदर इतनी स्पीड आई कहाँ से। ये सिस्टम होता है पैरासिम्पैथेटिक सिस्टम और सिंपैथेटिक सिस्टम, दोनों एकदम से काम करते हैं। एक का काम कम हो जाता है, डाउन हो जाता है, दूसरे का काम बढ़ जाता है, इस तरीके से, ठीक है। तो अब बात करें कि जो ये नर्वस सिस्टम है ये क्या होता है, पूरी बॉडी में है, और ये हमारे नोज के अंदर भी है, टंग के अंदर भी है, है ना, क्योंकि भाई टेस्ट की इन्फॉर्मेशन लेके जानी है ना। अब टेस्ट की इन्फॉर्मेशन या स्मेल की इन्फॉर्मेशन ब्रेन तक ले जानी है, ब्रेन पहचान रहा है, नाक नहीं पहचान रही है आपकी, ब्रेन पहचान रहा है। तो ब्रेन तक ये इन्फॉर्मेशन जाने के लिए कनेक्टिविटी होती है ना। तो एक एग्जांपल दे रहा हूँ कि आप इसे समझिए, वायर तार डले हुए हैं, वायर्स डले हुए हैं, है ना। अब इन्फॉर्मेशन जा रही है, अब मान के चलिए कि जो अगला हिस्सा वायर का है, अगला हिस्सा जहाँ पर हमें वो लगा एक ता, दूसरा तार जोड़ना था या वहाँ से हमें लाइट जलानी थी, तो वो हिस्से को अगर हम उस पर टेप लगा दें तो क्या उस पर करंट आएगा? नहीं आएगा। इसी तरीके से अगर हमारी नाक के अंदर पपड़ी जमने लगे पपड़ी जमने लगे तो क्या उस तक वो स्मेल जा पाएगी? नहीं जा पाएगी, क्योंकि वो टैप का काम कर रहा है। और इसी तरीके से अगर वो जो नर्व सेल्स है वो थोड़ी डैमेज ज़्यादा हो जाए, वायरस जो है उससे ज़्यादा डैमेज कर दे, तो भी वो सही तरीके से वर्क नहीं कर पाएंगे। इसी तरीके से टेस्ट भी भाई सही तरीके से वर्क नहीं कर पाता है। टंग के अंदर काफ़ी सारे टेस्ट होते हैं, है ना, मीठा अलग है, खट्टा अलग है, है ना, नमक का अलग है, तो ये अलग-अलग होते हैं। इसी तरीके से जब हमारे सेल्स डैमेज हो जाते हैं तो ये LossOfTaste और स्मेल हो जाता है पेशेंट को। अब ये कितने दिनों तक आ सकता है, इसकी कोई भी ऐसी प्रमाणिक अभी कोई भी स्टडी नहीं है कि एक महीने में आएगा, दो महीने में आएगा, छः महीने में आएगा। जैसे जैसे पेशेंट रिकवर होते चले जाते हैं और उनका टेस्ट होता है, स्मेल होता है, वो आना स्टार्ट हो जाता है। फिर भी इसके लिए कोई मेडिसिन, यस, होम्योपैथी में पल्सेटिल्ला एक ऐसा मेडिसिन है जिससे आप अपनी इस समस्या को दूर कर सकते हैं। 200 पोटेंसी में दिन में दो बार, सुबह एंड शाम को इस, अ, मेडिसिन को आप लेंगे 10-12 दिन के लिए, इवन 15 दिन तक अगर आप इसे ले सकते हैं तो आप देखेंगे कि आपके जो टेस्ट था, वो स्मेल थी, वो रिटर्न आना स्टार्ट हो जाएगी। कुछ पेशेंट्स ऐसे हो सकते हैं जिनमें ये लंबे समय तक मेडिसिन देनी पड़ सकती है, जैसे एक महीने, डेढ़ महीने तक। वो डिपेंड करता है, वेरी करता है कि पेशेंट की कंडीशन क्या थी और उसको किस स्टेज में गया है, यानी कि कोविड से वो अपने आप पेशेंट रिकवर हुआ है या उसको बहुत ज़्यादा, अ, मेडिसिन, मेडिसिन, अ, जो ट्रीटमेंट चला है तब वो पेशेंट रिकवर हुआ है, ये डिपेंड करता है। बच्चों को ये मेडिसिन नहीं देनी है। ये मेडिसिन 200 पोटेंसी में दिन में दो बार, सुबह एंड शाम को आप आसानी से ले सकते हैं और किसी भी होम्योपैथिक मेडिकल स्टोर से आप इस मेडिसिन, मेडिसिन को ला सकते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और इस फॉर्मूले को ज़रूर अपनाएं, पेशेंट को ज़रूर दें, जिससे कि मरीज़ ठीक हो सके और उनको रिलीफ, आराम मिल सके, उनको राहत मिल सके। मैं फिर मिलता हूँ इसी तरीके से नई वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching, have a nice day, जय हिंद, जय भारत।